आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में बड़ी खबर सामने आ रही है। जी हाँ, बड़ी खबर ये है कि अखिलेश यादव और योगी आदित्यनाथ में एक बार फिर तगड़ी भिड़ंत हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कहा कि भाजपा का पिछड़ों के प्रति हमेशा सौतेला व्यवहार रहा है। आज पिछड़ों का आरक्षण छीना जा रहा है, कल दलितों का भी छीना जा सकता है। भाजपा षड्यंत्र के तहत बाबा साहब के दिए गए अधिकार को खत्म कर रही है। भाजपा पिछड़ों का वोट चाहती है, उन्हें भागीदारी का अधिकार क्यों नहीं बनाती है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि भाजपा पिछड़ों का वोट तो लेना चाहती है, लेकिन उन्हें आगे नहीं रखती है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण रद्द होने पर समाजवादी पार्टी हमलावर है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने जैसे ही ओबीसी आरक्षण रद्द करने का फैसला सुनाया, वैसे ही सपा प्रमुख जो है फ्रंट फुट पर आ गए और योगी आदित्यनाथ को घेर लिया। आपको बता दें कि यहाँ पर साफ तौर पर कहा गया है कि योगी आदित्यनाथ जुमलेबाजी कर रहे हैं, भ्रष्टाचार फैला रहे हैं और दलित और जो पिछले वर्ग के लोग होते हैं उनके साथ शोषण कर रहे हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर योगी सरकार, जी हाँ, योगी सरकार पर हमला बोलते हुए अखिलेश यादव ने कहा है कि भाजपा पिछड़ों का वोट तो लेना चाहती है, लेकिन उन्हें भागीदारी का अधिकार नहीं देना चाहती है। दिल्ली और UP में बनी सरकार पिछड़ों के वोट से बनी सरकार है, लेकिन इनकी सरकार में पिछड़ों के लिए जगह ही नहीं है। सरकार आरक्षण तो खत्म कर रही है, साथ ही चुनाव से भी भागना चाहती है। आपको बता दें कि सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि पुलिस भर्ती का घोषित रिजल्ट बदल दिया गया है। इसमें सत्रह से पिछड़ों को नौकरी मिली थी, लेकिन चार दिन बाद उनकी खुशी छीन ली गई। भाजपा में आने के बाद पिछड़े नेताओं और मंत्रियों की आत्मा मर जाती है। सरकार लगातार भेदभाव कर रही है। अगर सुप्रीम कोर्ट में लड़ाई लड़नी पड़ी तो समाजवादी पार्टी कोर्ट भी जाएगी, लेकिन जनता के जनता के हित के लिए लड़ाई जरूर लड़ेगी। आपको बता दें कि यहाँ पर बड़ी बात ये निकल कर आ रही है कि 5 दिसंबर को उत्तर प्रदेश सरकार ने नगर निकाय चुनाव की आरक्षण सूची जारी की थी, जिसमें ओबीसी और एसटी एसटी के लिए यहाँ पर सीटें आरक्षित की गई थीं। इस आरक्षण के खिलाफ हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में याचिका दायर की गई, जिसमें कहा गया कि ओबीसी आरक्षण देने में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जिस ट्रिपल टेस्ट को आवश्यक बताया गया था, उसका पालन हुआ है। आपको बता दें कि मामले में सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने 27 दिसंबर को प्रदेश में nikay chunav जल्द चुनाव कराने का आदेश भी दिया था। साथ ही राज्य सरकार की ओबीसी आरक्षण को लेकर नोटिफिकेशन को भी रद्द कर दिया है। हाई कोर्ट के इस आदेश के बाद योगी सरकार बैकफुट पर आ गई और विपक्ष ने सरकार पर ओबीसी आरक्षण खत्म करने की साजिश करने का जो है आरोप गढ़ दिया। लेकिन बड़ी बात ये निकल कर आ रही है कि आज योगी आदित्यनाथ चुप्पी क्यों साधे हुए हैं? जब अखिलेश यादव लगातार तंज कस रहे हैं, जब अखिलेश यादव पूरी तरीके से बीजेपी सरकार और योगी आदित्यनाथ को ही जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, जब अखिलेश यादव कह रहे हैं कि दलितों और पिछड़े वर्ग के लोगों के साथ शोषण हो रहा है, तो फिर योगी आदित्यनाथ चुप्पी क्यों साधे हुए हैं? बड़ी बात ये निकल कर आ रही है कि अखिलेश यादव ने साफ तौर पर कहा है कि जो एससी, एसटी और ओबीसी वर्ग के जो नेता हैं, जो बीजेपी में शामिल है, बीजेपी में पहुंचते ही उनकी आत्मा मर जाती है। वो भूल जाते हैं कि आपके ही जो है समाज के लोग हैं जिनके साथ अन्याय हो रहा है, शोषण हो रहा है, उनके खिलाफ और उनके पक्ष में आपको आवाज़ उठानी चाहिए, लेकिन आप तो उनके खिलाफ हो जाते हैं। लेकिन योगी आदित्यनाथ आज क्यों चुप्पी साधे हुए हैं, ये बड़ी बात है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको योगी आदित्यनाथ सही लग रहे हैं या फिर यहाँ पर अखिलेश यादव ने जो बयान दिया है वो सही है। क्या सच में दलित और पिछड़े वर्ग के साथ शोषण हो रहा है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।